हाई फ्रेंड्स अप मेरे लेटेस्ट अपने मेल में पाने के लिए youtube.com slash hindi tech tutes टाइप करके यहां subscribe बटन प्रेस करिए फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम लोग tally erp 9 के बारे में सीखेंगे और उसका introduction जानेंगे यह software क्या है किसलिए उसकिया जाता है कब मौजुद में आया है तो देखिए tally एक accounting package का software है accounting software है यानि इस पे account center करने के लिए इस्तेमाल करते है यह देखिए आपको Indian based company है यानि इंडिया वालों ने इस company को develop किया है कब देखिए इसको 1988 में जुलाई 19 को Petronix private limited वालों ने बैंगलूर में develop किया था ठीके तो यह tally को लगबग सव countries में use किया जा रहा है जैसे इंडिया, United Kingdom, Bangladesh और Middle East countries में तो बहुत जादा इस्तेमाल होता है ठीके तो इसको भरत गोंड कर नाम का person ने develop किया है इसका जो पहला version था ना, उसका version का नाम था tally 4.5 ठीके यह dash based version था, dash based बोल तो मालूम ना dash based यानि इसमें आपको mouse काम नहीं करेगा सिर्फ keyboard के जरीए आपको इसको operate करना होता है ठीके बाद में देखिए यह सिर्फ accounts only ही था ठीके बाद में इसको 5.0, इसका version 5.0 आया है इसमें देखिए आप accounts only ही और accounts with inventory को भी maintain कर पाने के लिए इसको develop किया गया था, यह 98 और Windows XP पे चल रहा था बाद में इसके बाद में 5.4 को introduce किया गया है बाद में 6.3 को, बाद में 7.2 को देखिए यहां तक तो वैट एंटर करने के लिए टैली में options मौझूद नहीं था यहां से देखिए आपको 7.2 के, 7.2 से आप वैट को भी एंटर करने के लिए options दिये गए है ठीके, तो बाद में देखिए सिर्फ यह English language में ही चल रहा था इसको 12 language में develop किया गया है, concept version के साथ, 8.1 version के साथ next 9.0 आया है, और अब फिलहाल टैली ERP 9 चल रहा है ERP यानि Enterprise Resource Planning, ठीके, तो यह Windows XP 7, 10 सब में काम करता है देखिए ऐसे तो आपको बहुत सारे accounting softwares मिलते हैं इसे Wings, Focus, Busy, Peace Tree, यह बहुत अलग-अलग countries में अलग-अलग accounting softwares इस्तेमाल करते हैं टैली इसमें से बहुत famous है, क्योंकि यह बहुत flexible है इसमें आपको accounting के हिसाब से हर तरह के काम इसमें आप कर सकते हो जैसे payrolls बनाना, या salary slips बनाना, या taxes को एंटर करना TDS को इंटर करना, VAT को इंटर करना, sales tax निकालना, service tax निकालना इस तरह के बहुत सारे इसे काम है जो accounting में होते हैं वो आपको एक छुटकी भर में यह आपको करके देदेगा ठीके, तो यह था इसका introduction next video में मैं आपको एक टैली कहां से download करते हैं और कई से install करते हैं इस सब देखेंगे अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया है तो like बटन प्रेस करिए facebook के जरीए, twitter के जरीए, google प्रेस के जरीए इस वीडियो को share करिए subscribe बटन पर क्लिक करना मत भूलिए thank you